hello dosto, welcome to my channel Neha dress maker और मैं नेहा आज आपको बताने वाली हूँ fabric latkan कैसे बनाएं। तो देखिए, ये हमने कपड़ा लिया हुआ है फैब्रिक और इसका लाइनिंग भी लगाई है। तो देखिए, इसकी जो चौड़ाई है, लंबाई है वो साढ़े तीन इंच है और चौड़ाई भी साढ़े तीन ही इंच है। दोनों साइड हमने बराबर लिया हुआ है स्क्वायर शेप में। तो ये देखिए, इसको हम पलट के रख लेंगे, इसको उल्टा करके सिलाई कर लेंगे इस पर। चार इसके चारों तरफ हमें सिलाई लगा लेनी है। तो अब हम इस पर सिलाई लगाना स्टार्ट करते हैं। और सिलाई हमें बिल्कुल किनारे से ही लगानी है, ज़्यादा अंदर की तरफ नहीं लगानी है सिलाई। तो देखिए, हम इस पर स्टार्ट कर दिए हैं। अभी हम इसको आगे की तरफ थोड़ा मोड़ के बिल्कुल बारीक लगा लेनी है सिलाई, ज़्यादा अंदर नहीं लगानी है इसको। और latkan banane ka ये बहुत ही आसान तरीका है, आप घर पे ट्राई कर सकते हैं। इसलिए मैंने सोचा ये वीडियो आपके लिए बनाना चाहिए मुझे। ये देखिए, हमने चारों तरफ सिलाई लगा ली है। ये देखिए, हमारी चारों तरफ सिलाई लग गई। अब हम इस कपड़े को फोल्ड कर लेंगे उल्टी साइड से, चार फोल्ड करेंगे। अभी इसका जो सेंटर है उस पर हम निशान लगा देंगे और उस पर वहाँ पे सेंटर की जगह पे कट लगा लेंगे एक, वो भी अस्तर की साइड से थोड़ा कट लगाएंगे। अब हम इस कपड़े को कट लगाने के बाद सीधा कर लेंगे। ये देखिए, अब हम यहाँ से अंदर का जो कपड़ा है उसको बाहर लाने की कोशिश करेंगे। ये कपड़ा लगभग बाहर आया जा रहा है, अभी थोड़ा टाइम लगेगा बट इजीली निकल आएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। उसको थोड़ा कट लगा के वहाँ से धीरे धीरे निकाल लेना है हमें। ये देखिए, बाहर कपड़ा निकल आया है, बाहर सीधा हो गया है, ये सीधी तरफ से आ गया है अभी। ये देखिए, ये सीधी तरफ से निकल आया है। अब हम इसको कैंची या फिर कोई भी नोक वा, जो नोक वाली चीज़ हो उसको हम उससे अपने जो कॉर्नर हैं उनको निकाल लेंगे। तो मैंने तो ये कैंची से ही निकाल लिए थे। ये देखिए, ये कोने एकदम से निकाल लिए हैं।
अब इस पर हम सिलाई लगा देते हैं ऊपर से, ऊपर की साइड से हल्की हल्की बारीक सिलाई लगा देंगे, चारों तरफ लगा देंगे इसमें सिलाई। ये देखिए चारों तरफ हमारी सिलाई लग गई है लगभग। ये देखिए हमने चारों तरफ सिलाई लगा ली है इसको। देखिए अभी इसको हम डबल फोल्ड करेंगे और डबल फोल्ड करके फिर से एक और फोल्ड लगाएंगे इसमें, और इसको हम ऊपर की साइड से भी थोड़ा सा कट कर लेंगे सेंटर में, थोड़ा सा ही कट करेंगे क्योंकि हमें इसमें डोरी फंसानी होगी। तो ये देखिए हम डोरी यहीं सेंटर से डोरी निकालना है, तो जो हमारे फैब्रिक का सेंटर है हमें उसी में कट करना है। थोड़ा सा आराम से डोरी को हमें निकाल लेना है धीरे धीरे। ये देखिए हमारी डोरी निकल के बाहर आ गई है। अब हम इसको सेंटर में कर लेंगे डोरी को और इसको डबल फोल्ड करके फिर उसी तरीके से चार फोल्ड करेंगे और इसको ऊपर की वाली साइड से, जो इसके ऊपर साइड है देखिए, तो उस पर हम मेज़र करके आधा इंच पर निशान लगा लेंगे दोनों साइड से, आधा आधा इंच दोनों साइड से निशान लगा लेंगे। ये देखिए आधा इंच इधर से और आधा इंच दूसरी साइड से। फिर इसको हम निशान पे ही शेप दे लेंगे, सेंटर की तरफ ले जाते हुए हम इसको तिरछा शेप कर देंगे। अब इसी शेप पर हमें सिलाई लगा लेनी है, तो हम सिलाई लगा लेंगे आराम आराम से। कोई देखिए बिल्कुल ही अच्छे से सिलाई लगा लें उस पर। ये देखिए पलटने पर कितना वो दिख रहा है, एकदम पफ जैसा हो गया है। तो अब हम दूसरी साइड से भी सेम प्रोसेस करेंगे, उसको डबल फोल्ड करके फिर से सेंटर करेंगे और सेंटर करने के बाद इस पर भी हाफ इंच का ऊपर की साइड से हम निशान बना देंगे और शेप दे देंगे। सेम प्रोसेस है जैसे हमने पहले किया था वैसे ही इसमें भी करना है। तो हाफ हाफ इंच पर हम इसको कर लेंगे। देखिए अभी हम इस पर सिलाई लगा लेंगे आराम से।
ये देखिए हमारा ये लगभग रेडी है, रेडी हो चुका है। तो आप देख सकते हैं अभी मैं इसको सीधा कर दूंगी। देखिए सीधा होने पर कितना सुंदर लग रहा है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कर दें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और ऐसे वीडियो आपको और भी चाहिए तो प्लीज़ हमारे कमेंट करके बताएं कमेंट सेक्शन में, और शेयर भी करें हमारे वीडियो को। धन्यवाद दोस्तों, अब थैंक यू फॉर वाचिंग।